नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, एक बार फिर से एनएचएम नेशनल हेल्थ मिशन के तहत वैकेंसीज यहाँ पे रिलीज़ कर दी गई। अलग अलग पोस्ट इसमें यहाँ पे शामिल कर ली गई। आप सभी को बताना चाहता हूँ इसमें स्टाफ नर्स के लिए वैकेंसी यहाँ पर रहेंगी। इसमें मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट भी यहाँ पर रहेगी। M P W means multipurpose worker जैसी पोस्ट भी इसमें यहाँ पे रहने वाली है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं तो आप सभी को बताना चाहता हूँ 300 से भी ज़्यादा पद इसमें यहाँ पे शामिल कर लिए गए। ग्रेजुएशन और डिप्लोमा दोनों कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करना होगा। सबसे पहले आप सभी लोग ये जान लें, इस बार जो वैकेंसीज यहाँ पे जो रिलीज़ की गई, हेडिंग आप सभी लोग पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है नासिक महानगर पालिका नासिक क्षेत्र। तो दोस्तों ये जो वैकेंसी है एनएचएम महाराष्ट्र के अंतर्गत यहाँ पे आ चुकी है और बिल्कुल यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सीधे से बढ़ जाते हैं जो वैकेंसी टेबल में इंफॉर्मेशन आपको दी जा रही। तो देखिए पहली जो पोस्ट है एमबीबीएस के लिए रहेगी, मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट यहाँ पे आ चुकी है। कुल मिला के 106 पद यहाँ पे शामिल कर लिए गए। कैटेगरी वाइज भी इंफॉर्मेशन आपको इसमें दे दी गई है, सभी कैटेगरीज में ये 106 पद यहाँ पे रहेंगे। और दोस्तों इसमें क्वालिफिकेशन के तौर पे सिर्फ एमबीबीएस की क्वालिफिकेशन आप लोगों से मांगी जा रही। इसके बाद दोस्तों देखिए अगले नंबर पे MPW means multipurpose worker male candidate के लिए वैकेंसी है और एमपीडब्ल्यू के भी 106 पद यहाँ पे शामिल कर लिए गए और ये सभी 106 पद यहाँ पे जो है सभी कैटेगरीज में इंक्लूड कर लिए गए हैं। इसमें जो भी कैंडिडेट्स ट्वेल्थ क्लास पास है साइंस सब्जेक्ट में और पैरामेडिकल बेसिक ट्रेनिंग कोर्स है या फिर सैनिटरी इंस्पेक्टर कोर्स है, बिल्कुल आप लोग जो है इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों Nursing के लिए रिक्रूटमेंट रहने वाला है। तो दोस्तों देखिए स्टाफ नर्स फीमेल के लिए अलग से वैकेंसी है। तो स्टाफ नर्स फीमेल के लिए देख पा रहे होंगे आप लोग पंचानवे पद इसमें शामिल कर लिए गए। पंचानवे पद सभी कैटेगरीज में इंक्लूड यहाँ पे कर लिए गए। सिंपल आपको BSc Nursing होना जरूरी है या फिर BSc Nursing होना आपका जरूरी है। तो GNM और BSc Nursing वाले सभी कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर दें। इसके बाद दोस्तों स्टाफ नर्स मेल कैंडिडेट के लिए वैकेंसी है और मेल कैंडिडेट स्टाफ नर्स के लिए 11 पद यहाँ पे शामिल कर लिए गए। 11 पद यहाँ पे देखिए अलग अलग कैटेगरी में रहेंगे। इसमें GNM और BSc Nursing दोनों कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी पैकेज देखिए बीस हज़ार रुपये आपको पर मंथ बेसिस पे स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए सैलरी मिलेगी। अब बात कर लेते हैं अप्लाई आपको किस तरीके से करना है और अप्लाई करने की लास्ट डेट क्या रहेगी। तो दोस्तों अप्लाई करने के लिए आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म का जो फॉर्मेट है इसी में आप लोगों को नीचे की तरफ प्रोवाइड करा दिया गया। सारी इन्फॉर्मेशन आप सभी लोग इसमें प्रोवाइड करा दें। और दोस्तों इस एप्लीकेशन फॉर्म को और जो भी डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को यहाँ पे बोले जा रहे हैं तो ये डॉक्यूमेंट्स भी आपको सबमिट करने होंगे। सेल्फ अटेस्ट करके फोटोकॉपी का सेट ये आपको एड्रेस पे भेजना होगा। कौन से एड्रेस पे भेजना है और अप्लाई करने की लास्ट डेट क्या रहेगी, तो ये इन्फॉर्मेशन भी आपको मैं इसमें बता देता हूँ। तो दोस्तों देखिए, अप्लाई करने के लिए एड्रेस आप लोगों को यहाँ पे बता दिया गया, राष्ट्रीय आरोग्य अभियान। तो ये पते पे आप लोगों का आवेदन पहुँच जाना चाहिए। लास्ट डेट पे देख लें, 25 अगस्त से ये फॉर्म भरना पे शुरू हो चुके हैं और 6 सितंबर तक का समय आप लोगों को दिया जा रहा। आप सभी लोग जो है अपना आवेदन जो है इस पते पर भेज दें। और दोस्तों इसमें आपको फ़ीस का पेमेंट भी करना होगा, तो फ़ीस का पेमेंट जो है डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से होगा। कैटेगरी वाइज, पोस्ट वाइज आप लोगों को यहाँ पे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कितनी अमाउंट का ही बनवाना है और किसके नाम पे डिमांड ड्राफ्ट बनेगा, तो ये जानकारी भी आप लोगों को इसमें दे दी गई है। तो जो भी आपका एप्लीकेशन फॉर्म है, जो भी आपका फोटोकॉपी का सेट है, सेल्फ अटेस्ट करके ये आपको भेजना है और जो डिमांड ड्राफ्ट आप लोग बनवाएंगे, फीस का पेमेंट करेंगे, तो ये सारी जानकारी आप लोगों को पते पर भेज देनी है। 6 सितंबर 2022 अप्लाई करने की लास्ट डेट रहेगी। तो ये अपडेट कैसा लगा ज़रूर बताएं और सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें और इसी तरीके से वैकेंसीज़ की जानकारी आगे भी चाहते हैं तो पहले से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक करें, हर वैकेंसी का अपडेट इसी तरीके से आगे भी पाते रहते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.